नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव संपन्न हो चुके हैं, अब इंतजार है तो बस नतीजों का। 10 मार्च को नतीजे आ जाएंगे, ये साफ हो जाएगा कि किसकी बनेगी सरकार और किसे मिलेगी हार की निराशा। पर अभी से ही सारे चैनलों पे exit poll ये इशारा कर रहे हैं कि किसकी सरकार बनेगी। Uttar Pradesh, Uttarakhand, Manipur, Goa से लेकर तमाम जिन राज्यों में चुनाव हुए हैं उनकी एक एक सीटों पर चर्चा करेंगे, आपको बताएंगे कि exit poll क्या कह रहा है। इसके साथ हमारे तमाम सहयोगी जुड़ेंगे। पर सबसे बड़ी अपडेट आपको ये बता दें, Punjab में exit poll के हिसाब से बहुमत के साथ आम आदमी पार्टी सरकार बनाती हुई नजर आ रही है। और इसी बड़ी खबर के साथ हमारे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हमारे editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, केजरीवाल के फ्री के चक्कर में जनता आ गई है। चाणक्य की बात करें या तमाम exit poll पे भी हम जाएंगे, अपने सहयोगी से जुड़ेंगे, पर ये तो यही कह रहा है कि 100 पार।
देखिए, Punjab में केजरीवाल का जादू चलता हुआ दिख रहा है और चुनाव में कोई पार्टी जीतती है या हारती है उसकी दो वजह होती है।
जी।
पहली वजह यह होती है कि उस पार्टी का परफॉर्मेंस, उसका लीडर, उसका कैंपेन, उसके उम्मीदवार, उसने जो जो मुद्दे उठाए उसे जनता ने कितना लाइक किया। और दूसरा, जो हार की, जो जीत की, जो सबसे बड़ा, जो नतीजे का जो सबसे बड़ा जिस पे असर होता है कि जो अपोनेंट है उसका, उन लोगों ने कैसा परफॉर्म किया। तो जो exit poll बता रहा है उस पर मैं डिस्कस करूंगा, लेकिन Punjab के चुनाव में एक बात तो बिल्कुल साफ है, Congress पार्टी अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारी, आपने एक अच्छे मुख्यमंत्री को हटाया, पार्टी को तोड़वाया और आपने पूरी तरह से गूफ अप कर दिया। उनकी जगह पे जिस लीडर को आपने रखा वो केजरीवाल के मुकाबले बहुत कमजोर हो गया। दूसरी तरफ अकाली दल ने इस किसान आंदोलन के चक्कर में भारतीय जनता पार्टी से उसने अपना रिश्ता तोड़ा। इसकी वजह से ये हुआ कि जो फायदा दूसरे राज्यों में प्रधानमंत्री मोदी के नाम पे उठ सकता था वो अकाली दल ने अपने हाथ से लूज किया। और तीसरा, भारतीय जनता पार्टी वहां पे पिछले पांच सालों तक न कोई लीडर खड़ा कर पाई, न संगठन बना पाई, न Punjab में आपने जाकर के कोई ऐसा काम किया जिसकी वजह से लोग भारतीय जनता पार्टी में विश्वास अपना दिखाते। तो कहने का मतलब ये है कि कभी-कभी फुटबॉल में होता है कि आप बॉल लेकर के चले गए और जो आपका अपोनेंट है उसका ना कोई बैक नजर आ रहा है, ना कोई डिफेंडर नजर आ रहा है, और जो गोलकीपर है वो भी गिर गया है।
जी। जी।
आपको सिर्फ बॉल को गोल करना होता है, that's it.
जी।
केजरीवाल ने यही किया है। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं कि जो चाणक्य जो दावा करता है कि सबसे ज़्यादा सटीक वो एनालिसिस करता है, तो वो टुडे चाणक्य की तरफ से आपको 100 सीट बताई जा रही है।
जी
ये देखिए
जी बिल्कुल, एक बार अपने दर्शकों को बता देते हैं, चाणक्य की ये रिपोर्ट हम आपको दिखा रहे हैं। आम आदमी पार्टी को यहाँ 100 सीट मिलती हुई नजर आ रही है। वहीं कांग्रेस की बात करें तो कांग्रेस को 10 सीट, शिरोमणि अकाली दल को 6 सीट और bjp एक सीट में ही सिमट गई है। यानी कि 100 सीट मिल रही है, 117 सीटें हैं और बाकी की 17 सीटों में सारी पार्टियां सिमट गई है। तो केजरीवाल का तो जादू चल गया, पर ये हमने चाणक्य की रिपोर्ट बताई है।
ये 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 जादू है, ये तो सुनामी है।
बिल्कुल,
अगर 100, अगर आप ये समझिए, अगर ये ट्रेंड है तो ये यकीन मानिए कि अगर 190 के आसपास एग्जिट पोल्स में दिखाया जा रहा है और अगर ये exit poll सही है, मैं आपको बता सकता हूं कि जब काउंटिंग आएगा, 3-4 सीटें उसमें सारे लोग निपट जाएंगे, कोई दूसरी पार्टी को डबल डिजिट में सीट तक नहीं आएगी।
हाँ।
ये इस exit poll से नजर आ रहा है। ये दिल्ली का फिर से रिपीटिशन हो रहा है।
जी
लेकिन अब सवाल ये है कि चाणक्य ने तो ये बताया, बाकी लोग क्या बता रहे हैं?
जी बिल्कुल, हमारे तमाम सहयोगी हमारे साथ जुड़े हैं, हर एक exit poll पे नजर बनाए हुए हैं, हर एक सीट पे भी चर्चा करेंगे।
यह
सबसे पहले शबनम, मैं आपके पास आना चाहूंगी। आपने AAP का exit poll खोल के रखा है, आपके हिसाब से इसमें क्या बताया जा रहा है? सी वोटर सर्वे क्या कह रहा है?
AAP का सी वोटर सर्वे अगर आप देखेंगे तो कांग्रेस को 22 से 28 सीटें मिल रही हैं, यानी कि कांग्रेस की सरकार को लोगों ने नकार दिया है और नई पार्टी को मौका देने वाले Punjab में। आपको वहीं इक्यावन से इकसठ सीटें मिल रही हैं और अकाली दल को 20 से 26 सीटें मिल सकती है। तो वहीं bjp को और 7 से 13 सीटें मिलने का अनुमान है और अदर को 1 से 5 सीटें। तो ये सी वोटर अभी exit poll ये कहता है। अब आगे देखिए कि 10 तारीख को क्या रिजल्ट।
तो सी वोटर के भी हिसाब से आम आदमी पार्टी की सरकार बन रही है। बिल्कुल शबनम, तो सी वोटर के हिसाब से भी इक्यावन और इकसठ सीट यानी कि बढ़त बनाए हुए हैं आम आदमी पार्टी। डॉक्टर साहब, ये डिफरेंस दस सीटों का कैसे?
देखिए, अलग-अलग एजेंसियां अपने हिसाब से वो रिसर्च करती हैं, exit poll लेती हैं, और फर्क इसलिए आ जाता है कि आप कहाँ कहाँ किस किस इलाके में कितना ज़्यादा दे रहे हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, मैं इन एग्जिट पोल्स के ऊपर भरोसा नहीं करता।
नहीं करते। <laughs>
वो इसलिए नहीं करता कि मैं इस विधा को अच्छी तरीके से मैं जानता हूं।
जी।
दूसरी बात यह है कि अगर मैं आपको एक बात और बता दूं कि अगर डिफरेंस इतना आ रहा है तो इसका मतलब है दाल में कुछ काला है।
हम्म।
मतलब यह है कि कोई exit poll 100 और कोई exit poll सीधे 60, 117 सीट में हजार सीटें हो और उसमें 50 का डिफरेंस हो तब तो बात समझ में भी आता है, लेकिन टोटल सीट 117 है, 100 बता रहा है और दूसरा 60 61 पे जाकर के मैक्सिमम सीट जाकर के उसको क्लोज कर रहा है।
हम्म।
इसका मतलब है जो वोटर्स ने अलग काम किया है और ये जो exit poll करने वाली एजेंसियां हैं वो गड़बड़ कर रही हैं।
जी।
मैं इसलिए भी कह रहा हूं कि पिछली बार इसी तरीके से Punjab के चुनाव के बाद तमाम exit poll ने अरविंद केजरीवाल की सरकार बना दी थी और जिसके बाद ये जो कुमार विश्वास ने खुलासा किया, ये उसी समय की बात है जब exit poll में ये बताया गया कि आम आदमी पार्टी की सरकार बन रही है, तो केजरीवाल ने ये कहा था संजय सिंह और कुमार विश्वास को कि अब Punjab जाओ, आपस में लड़ाओ सबको और मुझे प्रधानमंत्री बनाओ।
जी। जी। जी।
लेकिन ये तो अभी दो का है, और भी चैनल्स जो हैं वो क्या दिखा रहे हैं ये भी जानना जरूरी है।
चलिए बिल्कुल अपने सहयोगी युधिष्ठिर के पास आएंगे। आप किस पे नजर बनाए हुए हैं युधिष्ठिर?
जी न्यूज़ का ये exit poll है, लेकिन यहाँ बड़ी बात यह है कि जितने भी चैनल्स हैं वो बहुमत दिखा रहे हैं केजरीवाल पार्टी को, आम आदमी पार्टी को, लेकिन यहाँ सिर्फ उनतालीस सीटें मिल रही हैं। वहीं शिरोमणि अकाली दल को चौबीस और congress को पच्चीस। तो यहाँ कहीं ना कहीं जो बहुमत मिलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। ये जी न्यूज़ के exit poll में साफ दिख रहा है। bjp को छः, अदर को छः मिलती हुई सीट दिख रही है।
बिल्कुल, तो बहुमत के लिए उनसठ चाहिए, लेकिन जी न्यूज के exit poll तो बहुमत नहीं दे रहा है।
इसलिए मैंने कहा कि जहां न्यूज़ 24 और ये टुडेज चाणक्य Punjab में सुनामी ला रहा है, ये जी न्यूज़ के exit poll में नहीं है।
जी। जी।
इसलिए मैंने कहा कि अलग-अलग एजेंसियां अपने अपने हिसाब से करती हैं और सब में कुछ ना कुछ झोल होता है, कौन कितना सटीक पहुंचेगा। लेकिन मैं भी कंफ्यूज हो रहा हूं इस मसले पे कि एक तरफ सौ और दूसरी तरफ थर्टी नाइन।
जी। जी।
ये मुझे लग रहा है कि कोई भी exit poll लोगों के पल्स को सही ढंग से समझ नहीं पा रहा है।
हाँ। हाँ।
और भी चैनलों ने क्या दिखाया ये दर्शकों को बताना जरूरी है।
बिल्कुल, अंशिका के पास पहले आएंगे। अंशिका, आप बताइए, आप, अ, नेटवर्क 18 का exit poll देख रही हैं, आपके हिसाब से यहाँ क्या नजर आ रहा है?
पहला यही बोल,
देखिए पूजा, Punjab की 117 विधानसभा सीटों में से congress को 26 सीटें मिल रही हैं न्यूज़ 18 के exit poll के मुताबिक। आम आदमी पार्टी जो है वो चौंसठ सीटें जीत पा रही है, अकाली दल को 22 सीटें और bjp चार सीटों पर ही सिमट कर रह जा रही है। यानी कि कई exit poll ये दिखा रहे हैं कि आम आदमी पार्टी अचानक से, अ, जो अपनी पकड़ है वो लूज कर रही है और कई exit poll दिखा रहे हैं कि आम आदमी पार्टी को जो है बहुमत मिलती दिखाई दे रही है। लेकिन अब जो नतीजे होंगे वो 10 मार्च को आएंगे और उसके बाद ही पता लग पाएगा कि, अ, Punjab में कौन जीतता है और कौन हारता है।
बिल्कुल, ये तो अभी अनुमान है, exit poll है, इसके हिसाब से तो 64।
आप तो मुझे रोलर कोस्टर पे लेकर जा रही हैं। ये तो ऐसा लग रहा है कि फ्रीक्वेंसी चल रहा है, एक चैनल ऊपर दिखा रहा है, एक चैनल नीचे दिखा रहा है, बड़ा कंफ्यूजन है भाई।
जी।
लेकिन मैं आपको बता दूं, जो ग्राउंड में जो बात जो समझ में आ रही थी कि Punjab में भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा कोई काम नहीं किया कि लोग उनके साथ जाएं।
जी।
ये एक मिस्टेक है bjp के लिए। आप, आपके पास मध्य प्रदेश में लीडर है, आपके पास महाराष्ट्र में लीडर है, आपके पास Goa में लीडर है, आपके पास राजस्थान में लीडर है, आपके पास यूपी में प्रचंड बड़े लीडर हैं, आपके पास असम में लीडर है, आपके पास Uttarakhand में लीडर है, आपके पास bjp के पास Punjab में कोई लीडर नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए ये बड़ा कंफ्यूज सा सिस्टम हो रहा है। एक तो सामने वक्ता भी कुछ खोल के बैठी हुई है,
वक्ता के तो स्क्रीन में साफ दिख रहा है कि आम आदमी पार्टी नंबर दो पर रहेगी। अब क्या कहा जाए वक्ता, आपके हिसाब से इंडिया टीवी की ग्राउंड रिपोर्ट क्या कह रही है?
इंडिया टीवी के हिसाब से बड़े बड़े शब्दों में उन्होंने लिख के दिया है कि आम आदमी पार्टी नंबर दो पर रहेगी, जिसमें से आपको 27 से सैंतीस सीटें मिलती दिख रही हैं और congress को उनचास से उनसठ यानी कि 60 प्रतिशत वोट उनको मिलते दिख रहे हैं। वहीं बसपा को 20 से 30 और bjp को 2 से 6। bjp तो कहीं नजर नहीं आ रही है, लेकिन जो जिस हिसाब से ये कहा जा रहा है कि आप अपनी बढ़त बना रही है Punjab में, वैसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। इंडिया टीवी के exit poll के हिसाब से congress पहले नंबर पर चल रही है और शायद अब 10 मार्च को पता चलेगा कि congress आगे या केजरीवाल का जादू बिखरे।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, तो congress तो एक बार फिर से दोबारा सत्ता में काबिज कर रही है।
फिर आप देखिए, आप एक बार ऐसी जगह पे जाते हैं कि जहां आम आदमी पार्टी सरकार बना रही होती है, लेकिन इस इंडिया टीवी के जो एग्जिट पोल्स हैं उसमें एक चीज नहीं है।
<laughs> जी। हाँ जी।
नई बात यह है कि यहाँ पे 60 सीट के आसपास 59 सीट जो हैं वो दिखाया जा रहा है congress पार्टी को।
हम्म।
फिफ्ट एक सौ सत्रह सीटें चाहिए और बहुमत वो congress पार्टी लेकर के आ रही है।
59 बहुमत के लिए चाहिए, जी।
तो ये बहुत ही कंफ्यूज <laughs> स्थिति है। इसलिए ये जो चाणक्य के ऊपर ये जो 100 का आंकड़ा दिखाया जा रहा है ये थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है।
जी।
और अगर ये आंकड़ा सही हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि जो बाकी के एजेंसियों ने Punjab में लोगों के मूड को जो परखने की कोशिश की उसमें वो पूरी तरीके से फेल हुए। मैं फिर कह रहा हूं, मैं exit poll में भरोसा नहीं रखता और इसलिए ये सारी कवायद जो हो रही है, जो ये एक्सरसाइज वो एक्सरसाइज, ये डेमोक्रेसी है, पर्व है, त्यौहार है, इसमें अनुमान लगाना चाहिए।
जी। हाँ।
लेकिन हर चैनल अपने अपने हिसाब से इस तरीके से कर रहा है। इसका मतलब है कि the world, the voter was silent.
जी। Hmm.
Voter जो है वो साइलेंट है। उसने जो फैसला लिया वो एजेंसियों को जो चुनाव कर रहे हैं, जो ग्राउंड में उतरे हुए लोग हैं, जो रिसर्चर्स हैं, वो भी उसको आंक नहीं पा रहे हैं।
अभी नंबर खत्म नहीं हुए हैं, दो और सर्वे हैं, उस पर भी नजर डाल लेते हैं। कहते हैं आज तक नंबर वन चैनल पर आज तक के हिसाब से क्या कह रहा है, किसे जिता रहा है आज तक?
देखिए, इंडिया टुडे एक्सिस माई इंडिया का जो exit poll कर रहा है, टोटल 117 सीटों में से Punjab में आपको 76 से 90 सीटें मिलती हुई दिख रही हैं। 76 से 90 सीटें आम आदमी पार्टी को, congress को 19 से 31 सीटें, bjp को 1 से 4 सीटें, अकाली दल को 7 से 11 सीटें और अन्य को 2 सीटें। लेकिन यहां पर मैं एक चीज को कोट करना चाहूंगा और इसको समझने की जरूरत है कि जो my India Today my Axis का जो सर्वे है अपने आप में एक कंफ्लिक्ट पैदा कर रहा है। कारण कि 76 से 90, 14 सीटों का दायरा एक बहुत बड़ा एक गैप कहलाता है।
दूसरी चीज, congress के लिए सेम वही स्थिति है, 19 से 31, 11 सीटों का दायरा एक बड़ा गैप कहलाता है। इस गैप को यदि भरा जाए तो यदि सपोज यहाँ यदि 76 ही सीटें आती हैं तो बाकी 14 सीटें किसी और के खाते में जाएंगी, जो एक बड़ा फैक्टर साबित हो सकती हैं। यदि 11 सीटें यहाँ कम आती हैं तो वो दूसरे के खाते में जाएंगी। तो कुल मिलाजुला करके जो स्थिति अभी है, सर्वे कह रहे हैं कि नहीं, आम आदमी पार्टी की सरकार, India Today Axis My India का सर्वे कह रहा है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बन रही है, लेकिन फाइनली क्या होगा इसके लिए 10 मार्च का इंतजार सबको।
बिल्कुल, सभी को 10 मार्च का इंतजार है। आज तक के हिसाब से भी आम आदमी पार्टी बहुमत में, लेकिन एक सवाल मेरे मन में है, जितने भी सर्वेज हमने देखे, मिनिमम और मिनिमम और मैक्सिमम में इतना ज्यादा डिफरेंस क्यों?
ये अरुण ने एक बहुत ही टेक्निकल पॉइंट उठाया और टेक्निकल पॉइंट का जवाब बहुत ही आसान है।
जी, क्या?
वो आसान ये है कि हमारे चैनल में जो है वो मुर्गियों को दौड़ चलता है, हम सही बोले, हमने सही प्रिडिक्ट किया, तो आप सही प्रिडिक्ट कर रहे हैं, इसके लिए आप क्या करेंगे? आप रेंज इतना बड़ा कर दें कि कहीं ना कहीं आप फंस जाएं। और जब वो रिजल्ट आए और वो एक 19 से 31 के बीच में congress पार्टी आए तो बोले भाई हमने सही किया।
जी।
तो सारे लोग इस तरीके से कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं कि अब तो सारे चैनल्स के आंकड़े आ गए।
जी।
अब जो इन सब आंकड़ों से क्या निष्कर्ष निकाला जाए,
जी।
मेरा निष्कर्ष ये है, हंग असेंबली होगी, किसी को बहुमत नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि जितना ये अपहीवल इसका जो डाटा जो बता रहा है, जिस तरह से जो आंकड़े आ रहे हैं, उससे एक बात बिल्कुल साफ है कि सारी एजेंसियों से कुछ न कुछ गलतियां हुई हैं। अब गलतियां जानबूझकर की जा रही हैं, गलतियां बाय मेथोडोलॉजी में मिस्टेक हुआ है या फिर कुछ और कारण हो, लेकिन ये सब कुछ देखते हुए ये लग रहा है कि ये हंग असेंबली होगा, सबसे बड़ी पार्टी आम आदमी पार्टी बन के आएगी, लेकिन शायद इतना ना ला पाए कि जिससे उसे पूरी तरीके से बहुमत मिले।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए।
धन्यवाद।
तो जाते जाते एक बार फिर से आपको टुडे चाणक्य की रिपोर्ट दिखा देते हैं, क्योंकि इसके जो आंकड़े हैं वो सारे सर्वे से सबसे ज्यादा दिखा रहे हैं। इसके हिसाब से, चाणक्य के हिसाब से आम आदमी पार्टी को 100 सीटें मिल रही हैं और बाकी की पार्टियां 17 सीटों में सिमट गई है। Punjab में 117 सीटें हैं, बहुमत के लिए 59 सीट चाहिए। पिछली बार की बात करें तो आम आदमी पार्टी को सिर्फ और सिर्फ 22 सीटें मिली थी, पर जितने सर्वेज आ रहे हैं, जितने अलग अलग exit poll पे हमने चर्चा किया, हर किसी के हिसाब से कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी बढ़त बनाए हुए है। अब देखने वाली बात यह होगी कि 10 तारीख को क्या वाकई में अरविंद केजरीवाल का फ्री फ्री का लॉलीपॉप का चक्कर चल जाता है Punjab में एक बार फिर से या नहीं, वो देखने वाली बात होगी। exit poll पे हमारी नजर बनी हुई है, देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।